हेलो दोस्तों, welcome to struggle classes, जहां हम बात करेंगे 2 सितंबर 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव exam की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित ही आपके exam से current affairs के एक भी क्वेश्चन छूटने वाले नहीं हैं। बस आप डेली मॉर्निंग में वीडियो देखने की हैबिट बना लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत किस देश में होने वाले सैन्य अभ्यास केवकास 2020 में हिस्सा नहीं लिया है? तो भारत रूस में होने वाले सैन्य अभ्यास केवकास 2020 में हिस्सा नहीं लिया है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह सैन्य अभ्यास 15 से 20 सितंबर के बीच होने वाला है। इस अभ्यास में कुल 20 देश शामिल हैं। यह अभ्यास हर 4 साल बाद आयोजित किया जाता है और अब इसमें भारत हिस्सा नहीं लेगा। अच्छा, यह रूस में होने वाला है तो यह मैप में रूस। रूस यूरोप और एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी मास्को है। मुद्रा आर रूबल यानी रशियन रूबल है। प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तीन है और राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन है। यूराल पर्वत एशियाई रूस को यूरोपीय रूस से अलग करता है और रूस की संसद का नाम ड्यूमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने F one Belgium Grand Prix 2020 जीता है? तो Lewis Hamilton F one Belgium Grand Prix 2020 जीता है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। यही है लुइस हैमिल्टन जिन्होंने F one Belgium Grand Prix 2020 जीता है। अच्छा, Lewis Hamilton British Grand Prix 2020 और हैंगरी ग्रांड प्रिक्स 2020 भी जीत चुके हैं, तो आप इनका नाम याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओणम त्यौहार किस राज्य में मनाया गया है? तो ओणम त्यौहार केरल राज्य में मनाया गया है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह त्यौहार 22 अगस्त से शुरू हुआ है और 2 सितंबर यानी आज ही के दिन तक मनाया जाएगा। खास तौर पर खेतों में अच्छी फसल की उपज के लिए यह त्यौहार मनाया जाता है। अच्छा, अब केरल में मनाया गया है तो ए मैप में केरल। केरल का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। राजधानी तिरुवनंतपुरम है। मुख्यमंत्री पिनरई विजयन है और राज्यपाल पी सतशिवम है। यहाँ का बड़ा शहर तिरुवनंतपुरम है। सीटों की बात करें तो लोकसभा में 20 सीट, राज्यसभा में 9 सीट, विधानसभा में 140 सीट है। नेशनल पार्क अनामुडी 16 नेशनल पार्क, इसकी स्थापना 2003 में हुई थी। इराविकुलम नेशनल पार्क, इसकी स्थापना 1978 में हुई थी। और यहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है कथकली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी डूइंग बिजनेस रिपोर्ट पर रोक लगाई है? तो वर्ल्ड बैंक ने अपनी डूइंग बिजनेस रिपोर्ट पर रोक लगाई है? इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। विश्व बैंक ने देशों के व्यापार और निवेश जलवायु की वार्षिक रैंकिंग में डेटा संग्रह अनियमितताओं की जांच करने के लिए अपनी डूइंग बिजनेस रिपोर्ट के प्रकाशन पर रोक लगाई है। अच्छा, अब रोक वर्ल्ड बैंक ने लगाई है तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना जुलाई 1944 को हुई थी। मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है और अध्यक्ष डेविस मलपास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मेडबोट मेडिकल ट्रॉली विकसित की है? तो रेलवे ने मेडबोट मेडिकल ट्रॉली विकसित की है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, मेडबोट मेडिकल ट्रॉली है क्या? तो यह कोविड नाइन्टीन रोगियों को भोजन और दवा पहुंचाने में मददगार है। यह रिमोट से चलने वाली मेडिकल ट्रॉली है। अच्छा, रेलवे ने मेडिकल ट्रॉली विकसित की है तो रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री विकसित किया है? तो सी एस आई आर और C M E R I ने विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री विकसित किया है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। सी एस आई आर यानी council of scientific and industrial research, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद। इसकी स्थापना 26 सितंबर 1942 को हुई थी। सी एम आर आई यानी central mechanical engineering research institute, वैज्ञानिक तथा अनुसंधान परिषद। इसकी स्थापना 26 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी और इसका मोटो है यंत्र मेवास्माकम मंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मुस्तफ़ा अदीब किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो मुस्तफ़ा अदीब लेबनान के नए प्रधानमंत्री बने हैं। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अच्छा, लेबनान के नए प्रधानमंत्री बने हैं तो लेबनान की राजधानी बेरूत है, मुद्रा लेबनानी पाउंड है, प्रधानमंत्री मुस्तफ़ा अदीब अभी बने हैं और राष्ट्रपति मिशेल आउन है और संसद के अध्यक्ष नबी बेरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जो रूबी का निधन हुआ है वे कौन थे? तो हाल ही में जो रूबी का निधन हुआ है वह स्कूबी डू के निर्माता थे। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यही है जो रूबी जिनका हाल ही में निधन हो गया। स्कूबी डू यह एक प्रकार का कार्टून सीरियल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टूर डी फ्रांस प्रतियोगिता में किसने जीत दर्ज की है? तो अलेक्जेंडर क्रिस्टोफ ने टूर डी फ्रांस प्रतियोगिता में जीत दर्ज की है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। टूर डी फ्रांस एक प्रकार की साइकिल दौड़ प्रतियोगिता है। इसकी शुरुआत फ्रांसीसी रिवेरा शहर नीस से शुरू हुई थी। 1903 में अपनी स्थापना के बाद से दौड़ केवल दो विश्व युद्धों के दौरान रद्द की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लोक वित्त नीति संस्थान का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो पिनाकी चक्रवर्ती को राष्ट्रीय लोक वित्त नीति संस्थान का निदेशक नियुक्त किया गया है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने भारत को कोविड 19 से निपटने के लिए 3500 करोड़ रुपए का ओडीए ऋण दिया है? तो जापान ने भारत को कोविड 19 से निपटने के लिए 3500 करोड़ रुपए का ओडीए ऋण दिया है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, ओडीए ऋण होता क्या है? ओडीए यानी ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस यानी आधिकारिक विकास सहायता। अब जापान ने भारत को कोविड 19 से निपटने के लिए 3500 करोड़ रुपए दिए हैं, तो ए मैप में जापान। जापान की राजधानी टोक्यो है, मुद्रा एन है, प्रधानमंत्री शिंजो अबे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, किसने सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मासिक रेडियो प्रसारण कार्यक्रम मन की बात के दौरान अपने नए संबोधन में सितंबर 2020 को पोषण माह के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि बच्चों में पोषण के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए स्कूलों में न्यूट्रिशन मॉनिटर और पोषण कार्ड की शुरुआत करनी चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।